संगम नगरी प्रयागराज में पुलिस कमिशनर और एडिशनल वर डिप्टी पुलिस कमिशनर अब नई कोट रूम में मुकदमों की सुनवाई कर सकेंगे नई कोट रूम कट्रा इलाके में स्थित पुलिस ऑफिस में तैयार की गई है नई कोट रूम का उधगाटन पुलिस कमिशनर रमित शर्मा ने एक साधे समारों में किया इस मौके पर DCP सिटी दीपक भूक, DCP गंगानगर अभिशेक भारती, DCP यमुनानगर अभिनव त्यागी, DCP हेटक्वार्टर श्रद्धा नरेंद्र पांडे, DCP ट्राफिक आशुतोष कुमार, ACP पुशकर वर्मा व अन्य अधिकारी मौजूद थे पुलिस अधिकारी अभी तक अस्थाई व्यवस्था में न्यायाले के कामों को कर रहे थे, लेकिन पुलिस ऑफिस कैंपस की नई बिल्डिंग में अब स्थाई कोर्ट रूम्स बना दी गई है पुलिस कमिशनर रमित शर्मा ने इस मौके पर बताया कि नई कोर्ट रूम बनने के बाद अब वोटकारियों के साथ ही वकीलों और अधिकारियों को भी सुविधा होगी उनके मुताबिक इन कोर्ट रूम्स में पुलिस अधिकारी गुंडा एक्ट और गैंक्स्टर समित तमाम मामलों में सुनवाई कर सकेंगे प्रयागराज पुलिस कमिशनरेट में जो पुलिस आयुक्त अतरिक पुलिस आयुक्त और पुलिस उपायुक्त बीसीपीज के जो कोर्ट चल रहे थे वो अभी तक अस्थाई बिल्डिंग्स में अस्थाई वेवस्था के बिल्डिंग्स में थे अब पर्मनेंट इंफ्रास्ट्रक्शर देते वे जो पर्मनेंट रूम्स हैं वो इनको अलोट कर दिये गए हैं तो अब ज़्यादा सुविधा होगी वादकारियों को भी जो अड़ोकेट्स हैं उनको भी और जो अधिकारी नयाइक कार करेंगे हैं इनको भी असानी और सुविधा हो जाएगी अब नई बिल्डिंग्स जो इनको मिल होई हैं जो नई बिल्डिंग मिली है डीसीपीस को और पुलिस आयूक्त और अतरिक पुलिसायुक्त के लिए इससे सभी कुशविधा होकी अब कौन-कौन से अचे आदेश हैं जो पहले पिशासन द्वारा और पुर्की आदेश और तमाम गुंडा एक्ट इंसरी कारवाई के आपके सपारिश की होगी CRPC के तहट जो कारवाईयां हैं वो अब जो मजिस्ट्रेट के पावर्ज हैं वो अब ACP's और DCP's के पास हैं वो उनके द्वारा होंगी और 14 अन्य आक्ट जिसमें गुंडा और गांक्स्टर आक्ट हैं इनकी भी जो पावर्ज हैं वो पुलिस आयुक्त और अतरिक पुलिस आयुक्त के न्याले के द्वारा संपातित की जाएगी बार असोसियेशन के अध्यक्षवा अन्य पदाधिकारियों ने इस मौके पर पुलिस कमिशनर और अन्य अधिकारियों से मुलाकात कर नई कोर्ट रूम्स बनाये जाने पर उनका आभार जताया और कहा कि इससे वकीलों व वोटकारियों दोनों को ही अब पहले से ज्यादा सुविधा होगी गौरतलब है कि संगम नगरी प्रयागराज में भी दिसंबर 2022 से पुलिस कमिशनर सिस्टम काम कर रहा है कमिशनर और सिस्टम में पुलिस अधिकारी भी कानून से मिली शक्तियों के तहत तमाम मामलों में सुनवाई कर रहे है